नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल the Retail Investor में। यहाँ पे दोस्तों मैं जो बात करने वाला हूँ ना, वो एक ऐसे स्टॉक की है जो पिछले काफ़ी लंबे समय से सिर्फ और सिर्फ डाउनवर्ड ट्रेजेक्टरी में चल रहा है। और आज भी जब आप स्टॉक को देख रहे होंगे, स्टॉक में दो प्रतिशत से भी ज़्यादा की आपको यहाँ पे क्या दिख रही है दोस्तों, गिरावट दिख रही है, ठीक है। और स्टॉक का नाम है whirlpool ऑफ इंडिया लिमिटेड, ठीक है दोस्तों। अब आप देखिए जो खबर निकल के आई है वो सिर्फ whirlpool के लिए खराब नहीं है, ओवरऑल जो इलेक्ट्रिकल गुड्स की कंपनियां हैं उनके लिए ये बहुत ही ज़्यादा खराब खबर है दोस्तों, ठीक है। आपको पता होगा जेफरीज ने कुछ बातें कही हैं जिसने पूरे ओवरऑल जो इस सेक्टर है इलेक्ट्रिकल गुड्स का, उसको एक बड़ा झटका दिया है। और इसी में एक नाम है दोस्तों, क्या, whirlpool ऑफ इंडिया लिमिटेड। और पिछले तीन दिनों, आपके पिछले एक मंथ बल्कि कहना चाहिए, स्टॉक ने जिस प्रकार की खबरें, आपको पता होगा प्रमोटर को लेकर भी एक बड़ी खबर, निगेटिव खबर थी, तमाम खबरों के बीच स्टॉक गिरावट दिखा रहा है। लेकिन ये गिरावट कितनी ज़्यादा भयावह है मैं आपको दिखाता हूँ। पिछले एक साल में स्टॉक ने एक तो minus five point eight nine percent return दिया है, और जब हम आप ये गैप देख रहे हैं ये वाले, ये कितनी भयंकर किस्म से अब रेजिस्टेंस बनेंगे। जो स्टॉक एक समय में सत्रह सौ, जी हाँ, सेवनटीन फिफ्टीन का, अ, हाई बनाया था, वहां से ये स्टॉक ऑलमोस्ट अट्ठाईस परसेंट गिर चुका है। ये कोई बहुत भयंकर गिरावट तो नहीं है, लेकिन जब हम इसको एक साल बजाय पाँच साल लेकर के चलते हैं, पिछले पाँच सालों में स्टॉक ने minus, minus fourteen point fourteen percent का निगेटिव रिटर्न दिया है। और ऊपरी स्तरों से एक समय जो स्टॉक छब्बीस सौ बहत्तर रुपए में था, वो आज गिरते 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 समझिए 53.85% का नेगेटिव रिटर्न दे चुका अपने निवेशकों को। और अगर मैं इसको मैक्स में लेकर के जाऊं ना तो 774 का रिटर्न तो है, लेकिन यहाँ पे जो कंपनी ने आप देखें एग्जैक्टली वापस से जो गिरावट है, स्टॉक ऊपरी स्तर कितना गिर चुका है। और अब, अब आप देखेंगे तो स्टॉक एक बार थाउजेंड रुपीज भी शायद छूता हुआ आपको दिखाई देगा। और देखिए ये जो है ना हजार से दो हजार का लेवल, ये स्टॉक ने निचले स्तरों में बहुत एक ही बार ये देखिए यहाँ पे तोड़ा था, लेकिन फिर वापस से जंप किया था। लेकिन ये आपका देखिए कब था, ये देखिए ये आया 1890, ठीक है, कब है ये, 30 दिसंबर 2016 को। कितना, 30 दिसंबर 2016 को कंपनी eighteen eighty nine percent, eighteen eighty nine rupees में थी। और आप देखेंगे वहां से कंपनी ने एक काफी अच्छा रिटर्न, कितना, लगभग 200% रिटर्न दिया था। कितने सालों में, 5 सालों में। कोई बहुत अच्छा रिटर्न नहीं था। लेकिन अब आप देखिए ये जो चीज़ है ना, पहले देखिए स्टॉक एक काफ़ी लंबा कंसोलिडेशन फेस किया, फिर एक काफ़ी शानदार सेटअप आप देखिए यहाँ से एक शुरू होता है और फिर आता है एक बहुत ही उतना ही नेगेटिव फैक्टर का। ये देखिए ये उतना ही भयंकर चल रहा है और अगर ये भी टूटता है ना दोस्तों, जो हज़ार है, एक बार आपको ये वापस से 890 के आसपास जाता दिखाई देगा, यानी यहाँ पर, ठीक है। होगा कि नहीं होगा, देखिए ये ना क्वार्टर थ्री के नंबर, क्वार्टर फोर के नंबर कब जो मार्च में आने वाले हैं वो डिसाइड करने वाले हैं। बट हाँ, मुझे ये चीज़ लगती है कि स्टॉक के लिए पहले तो बारह सौ रुपये का लेवल और उसके बाद ना हज़ार का लेवल, ये तो पाना बहुत बहुत ज़्यादा मुश्किल है, ठीक है। ये जो दो सौ रुपये है ना, ये whirlpool के लिए बहुत ज़्यादा डिसाइसिव है। और इसके साथ ही साथ जिस प्रकार की नेगेटिव खबरें ऑलरेडी जो प्राइस इन हो चुकी हैं, अब आप देखें स्टॉक ये जो आपको गिरावट दिखा रही है ना, इतना whirlpool, इतनी भयंकर किस्म की, इसके पीछे का रीजन ही यही है दोस्तों कि जो ओवरऑल जो सेक्टर है वो पिछले काफी समय से इतने ज्यादा नेगेटिव सेंटिमेंट से गुजर रहा है। नेगेटिव सेंटिमेंट मतलब दोस्तों, अब भाई साहब आपकी डिमांड गायब है, इतना ज्यादा कंपटीशन चलते चला आ रहा है दोस्तों। वन सेकंड, मैं इसे ना थोड़ा मिटा देता हूँ पहले, फिर एक एक करके जो नेगेटिव एस्पेक्ट रहे हैं जिस कारण स्टॉक ऊपरी स्तर से 53-55% गिर चुका है। सबसे पहला भाई साहब, सबसे पहला सेक्टर में इशू चल रहे हैं, ठीक है, सेक्टोरियल इश्यूज के कारण। दूसरा क्या प्रॉब्लम है सेक्टर इश्यूज में, डिमांड एकदम से गायब हो रखी है, डिमांड वाइट गुड इंडस्ट्री में थी नहीं। दूसरा, डिमांड नहीं है, कंपटीशन हद से ज्यादा है, कंपटीशन हद से ज्यादा है, इतना ज्यादा है कि मार्जिन बचा पाना भी टफ था। इसके साथ ही साथ कॉस्ट ऑफ मटेरियल इतने ज्यादा एक्सपेंसिव हो चले थे बीच में, जो ऑलरेडी जहां डिमांड कम, आप ऊपर से ज्यादा कंपटीशन ज्यादा और कॉस्ट प्राइस आप कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन इतना ज्यादा है, कितनी ज्यादा प्रॉब्लमेटिक होगी। इसके साथ ही साथ आपको पता होगा बीच में जो ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट है वो इतनी एक्सपेंसिव थी। तो भाई साहब किसी एक सेक्टर में जब इतनी ज़्यादा प्रॉब्लम चलेगी, स्टॉक चलेगा कहाँ से? और यही कारण है कि इतनी भयंकर गिरावट देखने को मिली, ठीक है। और वो निवेशक जो इस बात को लेकर के बहुत ज़्यादा उत्साहित थे कि भैया whirlpool जो स्टॉक है वो ब्रांड बहुत अच्छी चीज़ अच्छी है, I am okay with it, मैं ये मानता हूँ। और आप एज ए इन्वेस्टर इस स्टॉक से ही समझ सकते हैं कि मैं क्यों बार बार कहता हूँ कि भाई साहब एक्यूमुलेशन मोड में रहें। प्लस अगर किसी कंपनी को लेना ही है तो इस यूफोरिक सीजन में ना लेते हुए ये जो बड़ी गिरावट चल रही है ना उसमें लें। लेकिन फिर याद रखें कि अगर सेक्टर में इशू है तो सेक्टर रिवाइवल में बहुत ज़्यादा चांस बनता है। और जिन्हें नहीं पता हो कि एक बार सेक्टर में अगर इश्यूज आते हैं या स्टॉक में चीज़ें हैं तो कितनी प्रॉब्लम रहती है। आपने एक कंपनी का नाम सुना होगा जिसका नाम है वॉलमार्ट, बाहर कंपनी है। दस सालों तक इसका स्टॉक एक बड़े स्ट्रगलिंग फेस में रहा दोस्तों। जी हाँ, दस सालों के अंदर। तो मैं यही कह रहा हूँ, इस कंपनी ने तो ऑलरेडी पाँच साल ज़्यादा हो चुके हैं whirlpool को, ठीक है। तो आप समझिए चीज़ को कि प्रॉब्लम कितनी ज़्यादा है। पिछले पाँच सालों में आपका जो स्टॉक है वो नेगेटिव 14.24% के रिटर्न आपको दे चुका है दोस्तों, ठीक है। तो ये तमाम प्रकार की चीज़ें हैं। अब as a investor, as a investor आपको क्या करना है, आपको चीज़ें देखनी क्या चीज़ें ठीक हो रही हैं, ख़राब हो रही हैं। तो अगर आप पॉजिटिव आदमी हैं तो आपके लिए एक बहुत बड़ी ख़राब खबर है कि भाई साहब पूरे के पूरे सेक्टर को जेफरीज के द्वारा, जी हाँ, जेफरीज के द्वारा डाउनग्रेड कर दिया गया है, ठीक है। लेकिन हाँ, उस प्रकार का नेगेटिव असर स्टॉक में नहीं दिखा जितना आज उम्मीद थी। क्यों? अब आप मुझे बताएं, ये जो स्टॉक है, अब आप देखें आज एक नीचे गया था कितना, 1196। तो एक चीज़ तो समझ जाएं कि whirlpool के लिए 1190 ये एक ह्यूमंगस सपोर्ट है दोस्तों। क्यों? कि जब इतनी नेगेटिव खबर के बाद भी आपका स्टॉक नीचे नहीं गया है, ये चीज़ें हैं। प्लस और क्वार्टर थ्री की जो नेगेटिविटी थी वो ऑलरेडी प्राइस हो गई है। लेकिन अब जो खबर निकल के आई है वो पूरे के पूरे सेक्टर के लिए खराब क्या है, आप देखें यहाँ पे, आप देखें डाउनग्रेड, आप whirlpool का स्टॉक गिरा था छः परसेंट, अब दो परसेंट रह गया, तो समझ जाइए कितनी भयंकर गिरावट थी। डाउनग्रेड किया गया है ग्लोबल ब्रोकरेज हाउस जेफरीज के द्वारा hyper competitiveness in consumer durable segment. जी हाँ, जो कंपटीशन है वो इतना ज़्यादा बढ़ता चला जा रहा है और जिस कारण हाइपर कॉम्पिटिटिवनेस हो चली है कंज्यूमर ड्यूरेबल सेगमेंट में। और जो ब्रोकर, ब्रोकरेज है उसने स्टॉक को अंडर परफॉर्म की रेटिंग दी है और टारगेट प्राइस को, target price from the for the firm to ग्यारह सौ पच्चीस रुपये कर दिया, जो पहले 1265 था। तो आप समझ जाइए बारह सौ पैंसठ रुपये से सीधा ग्यारह सौ पच्चीस रुपये कर दिया है, ठीक है। और ये जो नया टारगेट है ये लगभग ग्यारह परसेंट के डाउन साइड की बात आपके सामने करता है दोस्तों। कितने परसेंट की? ग्यारह परसेंट के डाउन साइड की बात आपके सामने ये कर रहा है, ठीक है। और इतना ही नहीं, आप देखें द फर्म्स ऑपरेटिंग मार्जिन जो है दोस्तों वो decline to five percent in the nine month, जो पहले ग्यारह से बारह परसेंट थी। ये जो हाइपर कॉम्पिटिटिवनेस हो रही है ना वो यूं ही नहीं कहा जा रहा है। अब आप समझिए जो फर्म की ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन थी जो पहले पाँच परसेंट थी दोस्तों, माफ़ कीजिए, जो पहले नौ से बारह परसेंट हुआ करती थी वो मात्र पाँच परसेंट हो गई है, ठीक है। और ये इन ट्वेंटी फाइव टू यानी फाइनेंशियल ट्वेंटी, फाइनेंशियल ईयर फिफ्टीन तो दो हज़ार पंद्रह से इक्कीस के बीच ये नौ से पंद्रह थी, जो अब सिर्फ पाँच परसेंट हो गई है। नौ परसेंट नौ महीने में कितने जो फाइनेंशियल ट्वेंटी फोर के अंत हो रहा है, ठीक है। और इतना ही नहीं, जो ऑपरेटिंग मार्जिन है sixty to seventy base point की गिरावट आपको यहाँ पे देखने को मिलेगी, ठीक है।
इसके साथ ही साथ 20 फरवरी को, जी हाँ आज 27 फरवरी है तो ज़्यादा कुछ पीछे जाने का दिन नहीं है, कोई बहुत पहले की चीज़ नहीं है। whirlpool कॉरपोरेशन जो एक प्रोमिनेंट बहुत मजबूत प्लेयर है अमेरिका के होम अप्लायंसेस में, उन्होंने एक स्ट्रैटेजिक मूव किया और 24 परसेंट, जी हाँ 24 परसेंट की जो अपनी ओनरशिप है उसे सेल कर दी। अब आपको एक बात बताऊं जो बहुत ज़्यादा निगेटिव क्या है, whirlpool ने अपनी जो ओनरशिप है वो इतने, जब स्टॉक इतने निचले स्तरों पर चल रहा है तब सेल कर दी, वो भी कितनी, 24 परसेंट। तो आप एक बात समझ जाइए कि कंपनी को भी ये पता है कि आने वाले कुछ सालों तक या आने वाले कुछ समय तक जिस प्रकार की एक पॉजिटिविटी की हम सोच रहे थे वो शायद इस सेक्टर में ना देखने को मिले, और जिस प्रकार की कॉम्पिटिटिव इंटेंसिटी एक बहुत बड़ा सरदर्द निकल के आई है इनके लिए, वो आने वाले समय में आपको देखने को मिलेगा। ठीक है, आप देखें counter another negative for the company, और ये एक और निगेटिव थी। तो अब आप समझिए, मुझे ये लगता है कि स्टॉक एक बार आज भले ही ना टूटे बट आने वाले समय में वाकई में एक गिरावट दिखा सकता है। और अगर आप एज ए इन्वेस्टर स्टॉक में हैं तो भैया समझ जाइए कि अभी आने वाले समय में काफ़ी लंबे समय तक कोई बहुत ही पॉजिटिव खबर आना या कोई भी बहुत ही अच्छी चीज़ें का खबर आ जाना आना बहुत बहुत ज़्यादा टफ होने वाला है दोस्तों। ठीक है, तो Whirlpool as a company, as a brand, ये कोई ख़राब है बिल्कुल नहीं, लेकिन पिछले कुछ समय से जो एक बहुत निगेटिविटी चल रही है, प्लस आप कह सकते हैं last nail in the coffin कि भाई साहब आपकी जो मेजर प्रमोटर कंपनी है उन्होंने 24 परसेंट अपनी स्टेक इसमें सेल कर दी है, डिसइन्वेस्ट कर दी, वो भी कब, जब स्टॉक एक बहुत बड़े निचले स्तरों पर चल रहा है। कितने कि पाँच साल के अंदर अंदर कंपनी ने आपको माइनस फोर्टीन परसेंट के निगेटिव रिटर्न दिए हैं, इसके बावजूद कंपनी इतना बड़ा स्टेक सेल कर रही है। तो ये जो तमाम चीज़ें हैं ये वाकई में चिंता का विषय है, ये वाकई में एक सर दर्द है दोस्तों। तो देखना ही होगा चीज़ें कब ठीक होती है, लेकिन मुझे लगता है शायद एक बार 1100 स्टॉक हज़ार रुपये के आसपास आएगा तो मुझे लगता है कि अपॉर्चुनिटी देखने को मिलेगी, वरना अभी चीज़ें मुझे नहीं लगता whirlpool में कोई नई फ्रेश Investment करने की ज़रूरत है दोस्तों। यहाँ तक जुड़े रहे इस बात का बहुत बहुत धन्यवाद। ये सूर्यकांत है, जय हिंद।